नमस्कार दोस्तों, मैं yogendra pal एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं वीडियो Tutorial की श्रृंखला में जिसका नाम है Yogi's guide to C plus plus. अपने आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम Dev C plus plus compiler को कैसे इंस्टॉल करें। तो आइए जानते हैं। Dev C plus plus compiler को अपने Computer में इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपको उसको डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के लिए आप जाएंगे bloodshed dot net, B L O O D S H E D dot net पर। bloodshed dot net website पर जाने पर आपको यह फ्रंट पेज दिखाई देगा। इस फ्रंट पेज पर सबसे ऊपर देखिए टॉप पर, यहाँ पर 21 फरवरी 2005 को Dev C plus plus compiler का बेटा वर्जन रिलीज हुआ था। यही Dev C plus plus compiler का सबसे आखिरी वर्जन था जो रिलीज हुआ था। इसके बाद कोई भी वर्जन नहीं आया है। परंतु यदि आप कभी और वेबसाइट पर जाते हैं और आपको लेटेस्ट वर्जन दिखाई देता है तो आप उस लेटेस्ट वर्जन को ही डाउनलोड करें। तो हमको यह वर्जन डाउनलोड करना है। इस पर क्लिक कीजिए। लिंक पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यह पेज आएगा। इस पेज पर आप पढ़ सकते हैं Dev C plus plus compiler के फीचर्स के बारे में। नीचे उसकी रिक्वायरमेंट है और सबसे लास्ट में आपको डाउनलोड के लिंक दिखाई देंगे। तो यहाँ पर डाउनलोड के लिए टोटल तीन लिंक आपको दिखाए जा रहे हैं। पहले में Dev C plus plus compiler के साथ मिन जी डब्ल्यू और जी सी सी सपोर्ट है। यह वह C plus plus compiler है जिसका इस्तेमाल लाइनक्स में किया जाता है C plus plus के प्रोग्राम्स अथवा सी प्रोग्राम को कंपाइल करने के लिए। मिन जी डब्ल्यू Windows पर जी सी सी का सपोर्ट प्रोवाइड करता है। इसके ठीक नीचे है Dev C plus plus का बेटा वर्जन सिर्फ एग्जीक्यूटेबल फाइल में। ध्यान से देखिए, इस वर्जन में ना तो मिन जी डब्ल्यू शामिल है और ना ही जी सी सी। तो यदि आप इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल भी कर लेंगे तो भी आप प्रोग्राम कंपाइल नहीं कर पाएंगे। उसके लिए आपको मिन जी डब्ल्यू तथा जी सी सी अलग से डाउनलोड करना होगा। और सबसे आखिर में है Dev C plus plus compiler का सोर्स कोड। तो यदि आप सोर्स कोड पढ़ना चाहते हैं तो आप इस पैकेज को डाउनलोड कीजिए। यदि आप एडवांस यूजर हैं और मिन जी डब्ल्यू तथा जी सी सी को अलग से डाउनलोड कर सकते हैं तो आप इस पैकेज को इंस्टॉल कीजिए। पर यदि आप नए यूजर हैं तो आपको यह पैकेज इंस्टॉल करना चाहिए। इस पैकेज को इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपको इसे डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर लिंक दिया है, डाउनलोड कीजिए सोर्स फोर्ज वेबसाइट से। तो क्लिक कीजिए। क्लिक करने पर यह सोर्स फोर्ज की वेबसाइट पर आपको ले जाएगा और यहाँ पर डायरेक्ट लिंक है इसको डाउनलोड करने का और यहाँ पर मिरर है। आप चाहें तो मिरर चेंज भी कर सकते हैं, अन्यथा ऑटोमेटिकली कुछ ही देर में Dev C plus plus compiler download होना स्टार्ट हो जाएगा।
जब यह डाउनलोड होना स्टार्ट होगा तो यह आपसे पूछ सकता है, आपके Windows पर डिपेंड करता है, यह आपसे पूछ सकता है कि आप इस फाइल को रखना चाहते हैं अथवा नहीं। तो क्योंकि मुझे पता है कि यह किसी भी तरह से हार्मफुल नहीं है मेरे Computer के लिए, तो मैं इस फाइल को रखना पसंद करूंगा। कीप बटन पर क्लिक कीजिए, Dev C plus plus compiler download होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यह डाउनलोड हो चुका है। अब क्योंकि यह डाउनलोड हो चुका है तो हमको ब्लड सेट डॉट नेट की आवश्यकता नहीं है। इस वेबसाइट को क्लोज कर देते हैं। अब जाते हैं जहां पर हमारा Dev C plus plus compiler download हुआ है। यह हमारे डेस्कटॉप पर डाउनलोड हुआ है। इसको इंस्टॉल करने के लिए वही सिंपल तरीका है, आपको इस पर डबल क्लिक करना है। ओके कीजिए। सेटअप स्टार्ट हो चुका है। इंग्लिश भाषा का हम प्रयोग करेंगे। आपको लाइसेंस पर एग्री होना ही पड़ेगा, अन्यथा यह इंस्टॉल नहीं होगा। तो I agree button पर क्लिक कीजिए। यहां पर आपको टाइप पूछा जाएगा कि आप किस तरह से करना चाहते हैं, फुल, टिपिकल अथवा कस्टम। टिपिकल में कुछ चीजें छोड़ दी जाएंगी, जैसे कि लैंग्वेज फाइल यहाँ पर छोड़ दी जा रही है, डीबग फाइल और रिमूव ऑल प्रीवियस फाइल्स के बारे में कहा जा रहा है। हम यहाँ पर फुल का प्रयोग करेंगे। और हम हमेशा याद रखिए, यदि आप एक से ज्यादा बार Dev C plus plus compiler को इंस्टॉल कर रहे हैं तो रिमूव ना करें फाइल्स को, अन्यथा आपके द्वारा बनाए गए सभी प्रोग्राम्स भी रिमूव हो जाएंगे। तो फुल पर सेलेक्ट करने के बाद हम नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। फोल्डर पूछा जा रहा है, तो यह हमेशा अच्छा है कि आप सी ड्राइव में ही इंस्टॉल करें, जिससे कि हम यदि कमांड लाइन से काम करेंगे तो हमें पाथ देने में आसानी होगी। इंस्टॉल बटन पर क्लिक कीजिए, Dev C plus plus compiler की इंस्टॉलेशन प्रारंभ हो जाएगी। यहां पर पूछा जा रहा है क्या आप Dev C plus plus compiler को सभी यूजर्स के लिए इंस्टॉल करना चाहते हैं? जी हाँ, मैं सभी यूजर्स के लिए इंस्टॉल करना चाहता हूं, तो मैं यस पर क्लिक करूंगा। यदि आप सिर्फ अपने लिए इंस्टॉल करना चाहें तो आप नो बटन पर क्लिक करेंगे। तो मैंने यस पर क्लिक किया और यहाँ पर दिखाया जा रहा है कि Dev C plus plus compiler हमारे इस Computer में इंस्टॉल हो चुका है। तो फिनिश बटन पर क्लिक कीजिए। फिनिश बटन पर क्लिक करने के साथ ही Dev C plus plus compiler खुल जाएगा। जब Dev C plus plus खुलेगा तो प्रारंभ में आपको कुछ टिप्स दी जाएंगी। ओके बटन पर क्लिक कीजिए। यहां पर आपसे अपनी भाषा चुनने के लिए कहा जाएगा। जीसीसी Compiler कुल मिलाकर तीन तरह के लुक के साथ आता है। तो यदि आप यहां पर देखेंगे तो इस समय न्यू लुक सेलेक्ट है और जीसीसी Compiler कुछ इस तरह दिखाई देगा। यदि हम जीनोम को चुनेंगे तो वह कुछ इस तरह से दिखाई देगा और यदि हम ब्लू को चुनेंगे तो कुछ इस तरह से दिखाई देगा। तो जो भी आपको अच्छा लगता है आप उसको चुन सकते हैं। मैं न्यू लुक के साथ जाऊंगा और नेक्स्ट बटन पे क्लिक करता हूं। यहां पर आपसे हेडर की इंफॉर्मेशन के बारे में जानकारी ली जा रही है। तो हाँ, क्योंकि यह एक एडवांस फीचर है और मैं इस फीचर का इस्तेमाल करना चाहता हूं, इसलिए मैंने चूज किया yes I want to use this feature. Next कर दीजिए। कैसे क्रिएट करने के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, यस कर दीजिए और नेक्स्ट बटन पर क्लिक कीजिए। पार्स कर रहा है फाइल्स को।
पार्सिंग में कुछ समय लग जाता है। एक बार फ़ाइल को पार्स होने के बाद आप Dev C plus plus compiler का प्रयोग कर सकते हैं। पार्सिंग कंप्लीट होने के बाद आप ओके बटन पर क्लिक कीजिए और आप देखेंगे कि Dev C plus plus पूरी तरह से इंस्टॉल हो चुका है और कुछ ही देर में Dev C plus plus environment आपके सामने खुलकर आ जाएगा। तो यह है हमारा Dev C plus plus I D E. इस I D E का प्रयोग करते हुए हम प्रोग्राम लिख सकते हैं। तो अब Dev C plus plus compiler आपके Computer में इंस्टॉल हो चुका है। तो अगले वीडियो में हम अपना पहला C plus plus का प्रोग्राम लिखेंगे। तो मिलता हूं आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार।